Hello guys, welcome back to my channel. You are watching Be Logical Be Natural. क्या आप भी अंडर आर्म की स्मेल से सबको बेहोश कर देते हैं? अब आपको इस प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। समर सीज़न में पसीने की वजह से अंडर आर्म में बैक्टीरिया बन जाते हैं, जिसकी वजह से हमें जो स्मेल है वो आने लगती है, जिसकी वजह से हमें बहुत ही एम्बेरसिंग मोमेंट को फेस करना पड़ता है। तो आज मैं आपके साथ बिल्कुल होममेड रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, आप इसे यूज़ कीजिए और स्मेली आर्मपिट से छुटकारा पाइए। स्मेली आर्मपिट के लिए जो सबसे पहले रेमेडी है वो है लेमन। इसके लिए आपको एक नींबू की ज़रूरत पड़ेगी। लेमन यानी कि नींबू में हाईली एसिडिक पाया जाता है और इसमें बहुत से पोजेसिव बैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती हैं, जिससे ये हमारे पीएच लेवल को रिड्यूस करता है और बैक्टीरिया को बनने से रोकता है। इसके लिए आपको क्या करना है, एक लेमन ले लेना है, उसे कट कर लेना है दो पीसेस में और आपको इसे जेंटली सीधे ही डायरेक्टली आपको अपने अंडर आर्म्स में इसे रब करना है। पाँच मिनट तक आप इसे रब करिए और then आपको जो जूस है उसे लगा रहने देना है। जब अंडर आर्म्स में जूस एब्जॉर्ब हो जाए तब आप इसे पानी से वॉश कर सकते हैं। इसे आप आफ्टर बाथिंग डेली यूज़ कर सकते हैं। इससे जो स्मेल है वो भी कम हो जाएगी और आपके जो बैक्टीरिया हैं वो भी नहीं बनेंगे। जिनकी सेंसिटिव स्किन है वो कॉटन की हेल्प से या रुई की हेल्प से उसमें आप थोड़ा सा नींबू का रस लगा लीजिए और थोड़ा सा पानी में मिक्स करके या Coconut Oil में मिक्स करके आप इसे लगा सकते हैं। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप इसे डेली यूज़ करिए, जो आपकी स्मेल है वो आपको नहीं आएगी। ये काफ़ी इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप इसे ज़रूर यूज़ करें। सेकंड रेमेडी के लिए हम Coconut Oil का यूज़ करेंगे। Coconut Oil में मीडियम चेन फैटी एसिड्स होते हैं, जिसमें बहुत से पावरफुल एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स होते हैं। ये बैक्टीरिया के ओडर को रोकता है और स्किन के पीएच लेवल को भी ये रिस्टोर करता है। और ये अंडर आर्म्स की जो डार्कनेस है उसे हटा के उसे ब्राइटनिंग लाइटनिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। इसका भी यूज़ आपको ऐसे ही करना है, आपसे दो तीन बूंदे आपको जेंटली अपने फिंगर्स पे ले लेनी है और आपको डायरेक्टली जो है अपने अंडर आर्म्स में इसे लगाना है। तो ये भी जो आपके अंडर आर्म्स की जो ओडर है उसकी जो स्मेल है उसे कम करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। थर्ड रेमेडी है Aleovera Gel. ये मोस्ट इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आप इसका ज़रूर यूज़ करें, आप इसे डेली भी यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा में रिच सोर्स है एंटीऑक्सीडेंट्स का और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी का। ये बेस्ट रेमेडी है अंडर आर्म्स के ओडर को एलिमिनेट करने के लिए। आपको इसे कैसे यूज़ करना है, आपको थोड़ा सा Aleovera Gel लेनी है फिंगर्स में और आपको इसे डायरेक्टली अप्लाई कर लेना है अपने अंडर आर्म्स में। आप इसे आप आफ्टर बाथिंग भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है और मॉइस्चराइज़र प्रोवाइड करता है।
ये तीनों ही नेचुरली रेमेडी है, आप इसका ज़रूर यूज़ करें। आपको इसे डायरेक्टली ही अपने अंडर आर्म्स पे लगा लेना है, मसाज कर लेनी है, देन आप इसे वॉश भी कर सकते हैं। वीडियो यूज़फुल लगती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट यूज़फुल वीडियो में। Bye bye, take care and thank you for watching.